करीब 70 साल पहले 1951 में ये फोटो ली गए थी इस साल कई माउंटेनियर्स एक सफर पर निकले थे ये ढूंड निकले कि माउंट एवरिस को कौन-कौन से रास्तों से चड़ा जा सकता है इस ग्रूप में थे एड्मेंड हिलरी जो टेंजिंग नौर्गे के साथ पहले इंसान बने थे जो माउंट एवरिस की उचाई को चुए और ये वक्ती है एरिक शिप्टन उन्होंने येटी के फुट्प्रिंट की एहली फोटो ली थी अपने साथी डॉक्टर माइकल वाड के साथ उन्होंने अजीव से फुट्प्रिंट देखे थे नेपाल के मैनलूंग बेसिन पर अब उनके पास कोई टेप नहीं था ये फुट्प्रिंट मेजर करने कले इसलिए उन्होंने एक आइस्पेक यूज किया ये दिखाने कले कि ये फुट्प्रिंट कितना बड़ा था और उसकी फोटो ली जब ये फोटो पब्लिश हुई दुनिया में कई लोग इस चीज के बारे में बात करने लग गए नियूस पेपर्स, साइंस जर्नल्स और कई पॉप्लर मैगजीन्स इस फोटो पर नज़र डाने लगी कई और लोग हिमाले जाने लग गए ये चेक करने कि जिस प्राणी के ये फुट्प्रिंट्स है वो असली है या फिर नहीं यहां तक कि नेपाली गवर्मेंट लोगों को लाइसेंस देने लगी येटी का शिकार करने के लिए यूए सरकार ने तक नोटिस भी जारी किया जहां उन्होंने बताया कि अगर आप येटी की खोज में निकले हैं तो आपको क्या क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए कई लोग येटी की इस कहानी में इंटरिस्टेट थे पर क्या येटी रियल है या फिर फेक इसकी हिस्ट्री क्या है इसी के बार में मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो ये हैं इंडियन आर्मी के मेजर सुषान सिंग वो एक एक्सपेडिशन में थे हिमालयाज में मकालू एरिया में और उन्होंने का कि उन्होंने इतने बड़े फुट्प्रिंट्स देखे कि किसी इंसान के होई नहीं सकते जब सुषान्त ने अपने शर्पा गाइट से पूचे इसके बारे में उस गाइट ने का कि ये फुट्प्रिंट से एक जंगली आदमी के जो बरफीले एरियाज में रहता है कि येटी रियल है या फिर नहीं शर्पा लोग में इसके बारे में कोई कंफूजन नहीं है येटी एक एहम भाग रहा है उनके कल्चर में कई सदियों से जो वर्ड येटी है वो आया था टिबिटन शर्पा की भाशा से येटी के बारे में रिटन रिकॉर्ड आपको मल जाएंगे बारवी सेंचुरी तक जानी करीब आट सो पचास साल पहले एक टिबिटन रिलिजिस टेक्स्ट इसका नाम है मानी कभूम उसके साबसे टिबिट एक बहुत बड़ा लेक होता था और जब ये लेक खतम होने लगा तब नए जंगल जानवर और पहाड उबह रहा है और इनी में से एक पहाडों में टिबिटन लोगों का जन्म हुआ इस पहाड में रहती थी सिन्मो एक ऐसी प्राणी जो एक अफ़तार थी बुद्दिस दीवी द्रोल्मा की ये प्राणी एक बंदर से मिली जो एक अफ़तार था बुद्दिस दीवता चैनरेजिक का इन दोनों ने छे बच्चे पहड़ा करें जो इनसान भी थे और बंदर भी ये माला जाता है कि एन छे बच्चों के पूरी शरीर में बाल भी थे और पूच भी थी फिर इन छे बच्चों से छे different Tibetan groups बने, कई सालों के दारान ये लोग बंदर की तरह कम और इंसान की तरह और होते गए और eventually modern Tibetan लोगों का जन्व हुआ, Tibetan लोग ये मानते हैं कि उनके ऐसे भी पूरवच थे जो actually कभी इंसान नहीं बन पाए, वो जंगली रहें और उनको कहा जाता है येटी, Tibetan लोग ये मानते कि येटी दूसरे जानवरों की तरह नहीं है, वो थोड़े इंसान की तरह हैं पर वो पूरे इंसान नहीं है, वो ऐसे प्राणी हैं जो रात में सोते नहीं हैं, बहुत उचाई में रहते हैं और इंसानों से दूर रहते हैं, बुद्दिस, मंदर और किताबो में आपको ऐसे प्राणी के कई फोटोस मिल जाएंगी, इबिट और नेपाल की कई मौनिस्ट्री के दिवारों में भी आपको ऐसे प्राणी दिखेंगे, कुछ कहानिया कहते हैं कि येटी बहुत शान्त प्राणी है, वही कुछ कहानिया कहते हैं कि वह बहुत खतरनाक है, एक टिबिटन कहानी के साब से एक बुद्दिस पुजारी का एक दिन सामना हुआ एक घायल येटी से. जब उस पुजारी ने उस येटी की मदद करी तो उस येटी ने उनके आगे एक मरेवे टाइगर की बोड़ी रग दी अपना धन्यवाद देने के लिए. दूसरी कहानिया कहती है कि कई बार इंसानों ने येटी को दारू दिये ताकि येटी एक दूसरे के हिलाफ लड़ने लग जाए और एक दूसरे को मार दे. टिबिटन कहानियों के साब से येटी बस मेल नहीं होते बलकि फीमेल भी होती है. एक कहानी के साब से एक female येटी ने एक बार एक आदमी को पकड़ लिया और उसके साथ दो बच्चे करें जब उस आदमी ने अपने बीटे के साथ भागने की कोशिश करी तो उस येटी ने उस आदमी को मार दिया और अपने बच्चे को खा लिया और ऐसी कई कहानिया है अब चाहे हम जैसे लोगों को कुछ साल पहली कहानिया पता चलिएंगे येटी के बारे में शर्पा लोगों के बीच ऐसी कहानिया कई सालों से बताई जा रही है और ऐसा नहीं है कि येटी जैसी कहानी बस टिबिटन कल्चर में ही है हमारे कल्चर में जैसे एक कहानी जो मैंने अपने बच्पन में सुनी थी घटोतकच की, घटोतकच एक बच्चा था जो बहुत छोटी सी उमर में अपनी मां को खो देता है और गाओं वाले उसको बिल्कुल पसंद नहीं करते क्योंकि वो एक राक्षस के साइस का होता है, अब मैं आपको पू सबसे अच्छी बात यहीं कि ऐसी audiobooks बच्चे भी सुन सकते हैं, बड़े और एक साथ भी, कुकू FM पर कही तरके का कॉंटेंट है, जैसे बिजनस भी, बायोग्रफी भी, मिस्ट्रीज भी, पॉलिटिक्स भी, और audiobook से अलावा उनके पास कही औरिजिनल पॉटकास भी है, कूपॉन कोड मोग 50 यूज करोगे, पर ये कूपॉन कोड बस पहले 200 users के लिए है, तो डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्रिप्शन में है, अब सवाल यह है कि येटी रियल है या फिर नहीं, इस चीज के बार में कई evidence पेश करे गए है, जैसे 1951 की ये photo, पर इस photograph के 30 साल पह 47% लोगों नहीं हमारे चानल को सब्सक्राइब किया है, तो अगर आपको ये content पसंद आ रहा है, तो subscribe ज़रूर कीजिए ताकि आपको ऐसा ही content मिले, क्योंकि येटी की mystery की वले से कई कहानियां create हुई है, और इसके अलावा कई किताबे भी, video games भी और movies भी अब सवाल ये है कि येटी के बारे में जो evidence दिया गया है, उस पर हम विश्वास कर सकते हैं या फिर नहीं, ये evidence दो तरीके का है, पहले है कहानियां, जैसे 1974 की बात करते हैं, जब लाप कौदोमा, जो एक नेपाली शर्पा की बीवी थी, वो एक नदी के पास घायल पाई जब उनको होश आया, उन्होंने लोगों को बताया कि येटी ने उनको नदी में फेक दिया था, पर ऐसी चीज़े verify करना बहुत मुश्किल है, तो हम दूसरी तरीके के evidence पर concentrate करेंगे, और वो है footprints, हाथ या फिर बार, पहले बात करते हैं, फुट्प्रिंट्स की, कई mountaineers न scientists और experts की मानें, तो नहीं, जैसे 1921 में जब Charles Howard Burry ने अजीब से footprints देखे, उन्होंने का कि वो खुद ही नहीं मानते कि ये footprints किसी जंगली आदमी के थे, in fact उन्होंने एक journalist को बताया कि ये footprints एक भीडिया के थे, पर इस कहानी में मसाला नहीं था, इसलिए उस journalist ने छाप दिया कि ये footprints एक राक्षिस के थे, पर इस 1951 की photograph का क्या है, ये footprints तो एक भीडिये के नहीं लग रहे, Dr. Michael Ward ने कहा कि उनके साब से ये footprints एक इंसान के ही है, 1999 में उन्होंने लिखा कि ये footprints एक Tibetan के हैं, इसके पैर थोड़े अजीब से थे, अब अगर ये footprints किसी इंसान के है, तो कौन कि इंसा इंसान इतनी ठंड में नंगे पैर रहता है, Dr. Michael Ward ने इसके बारे में भी एक explanation दी, उन्होंने का कि उनके खुद के experience में वो ऐसी काई tribes से मिलें, बुटान और नेपाल में, जो अच्छिनी नंगे पैर घूमते बरफ में, तो क्या ये footprints किसी इंसान के थे, scientist कहते हैं 1955 में कई experts ने का था कि ये footprints एक भालू के हैं, legendary mountaineer, Reinhold Messner, जो पहले आदमी थे, जिन्होंने दुनिया की 14 सबसे उची peaks climb करी थी बिना oxygen के, वो भी इसी बात में मानते थे, पर अब researcher Daniel C. Taylor, जो कही सालों से yeti के बारे में research कर रहे हैं, और उन्होंने एक book भी लिखी है, वो भ अब दूसरे evidence की बात करते हैं, इस photograph को देखिए, ये है yeti की खोपड़ी और हाथ, जो आप नेपाल की एक monastery में पा सकते हैं, अब ये खोपड़ी और हाथ, नेपाल की monastery तक कैसे पहुची, एक बहुत ही interesting story है, जो honestly मेरे असाब से, एक Bollywood movie होनी चाहिए, शुरू से chart करते है Tibetan text के साब से, एक Indian Buddhist monk थे, जिनका नाम था Sangva Dorje, जो नेपाल गए थे, एक गुफा में meditate करने के लिए, उन्होंने काई कि एक बहुत शान्थ yeti था, जो उनके लिए खाना, पानी और तेल लेकर आता था, जब इस yeti की मौत हो गई, तो Sangva Dorje ने उस yeti की खोपड़ी भी रख और हात भी, और इन चीज़ को डाल दिया, पांग बोचे गुमपा में, एक monastery जो उन्होंने बनाई 1667 में, फिर 1957 में एक American आदमी आए, येटी के बार में research करने, उनका नाम था Tom Slick, पर वो येटी को ढूंड नहीं पाए, क्योंकि वो घायल हो गए, उन्होंने दो भाईयों को का येटी की search करने कले, ये थे पीटर और ब्रायन, अपनी तलाश के दुरान, पीटर ने पाया, कि पांग बोचे मौनेस्ट्री में, येटी का हात भी है, और खोपड़ी भी, अब ये सुनिये, पीटर ने येटी की हात की, एक उंगली स्मगल कर ली, एक Hollywood सूपरस्टार James Stewart के साथ, जो उस समय कैलकटा आये थे अपने बीवी Gloria के साथ, James Stewart ने अपने बीवी को का, कि वो येटी की उंगली अपने अंडर गार्नमेंट्स में रख ले, ताकि इंडियन कस्टम अफिशल्स को कुछ पता ना चले, और इसी तरह, ये येटी की उंगली, लंडन दख प और फिर वो उंगली गायब हो गई, उंगली गायब होई थी 1991 में और 20 साल बाद BBC के डॉक्यमेंटरी क्रू को इस उंगली के बार में पता चल गया, उनको ये उंगली मिली लंडन के Royal College of Surgeons Hunterian Museum में, इस डॉक्यमेंटरी क्रू को permission भी मिल गई इस उंगली पर DNA टेस्ट करने क Dr. Rob Jones जो एक Senior Scientist से Zoological Society of Scotland के उन्होंने का कि वो उंगली इंसान की ही थी, तब उंगली तो इंसान की थी, खोपडी का क्या, 1960 में Edmund Hillary जोने ने Mount Everest क्लाइम किया था, उन्होंने का कि वो कुछ Scientist के साथ ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो खोपडी किसकी है, और उन Scientist को प अपरी की तरह होता है, तो Footprints है भालू के, हाथ था आदमी का, और खोपडी थी सेरो की, अब आते हैं Last Evidence पर, ये हैं Oxford के Geneticist Brian Sykes, 2013 में उन्होंने पूरी दुनिया को चैलेंज किया, कि पूरी दुनिया में कोई भी व्यक्ति उनके पास येटी का बाल, दांत या फर सकिन ल दूसरे जानवरों के Genes से compare करे गए थे, और unfortunately इसमें से जाधर तर samples जानवर के थे, किसे कवे, घोडे या फिर भालू के, पर इनमें से दो samples बहुत interesting थे, ये samples से लदाक से और भुटान से, और ये samples match होए थे एक ऐसे polar bear से, जो करीब 6.5 लाक साल पहले इस धर्टी पर था, जिसकी वरे से ब्राइन साइट्स ने का कि येटी एक्चली polar bear और brown bear का hybrid है, और जब दूसरे scientists ने same data analyze किया, जो दो वो mysterious samples थे लदाक और भुटान से, वो actually samples थे एक brown bear के sub samples से, 2017 में भी एक और scientist की team ने येटी के body parts analyze करे, जैसे हड़ी, दात, skin या फिर बाल, ये samples उन्होंने ह samples collect करें, और उन्होंने देखा कि 9 samples में से 8 samples थे, Asian black bear, Himalayan brown bear, या फिर Tibetan brown bear के, और 9th sample था, एक कुत्ते का, ये सब सुनके अब आपके मन में एक सवाल आएगा, कि अगर इतना evidence पेश कर दिया गया येटी के खिलाफ, तो आज भी येटी के बारे में इतनी बाते क्यों हो रही शिवा धकल, जिन्होंने इस विशे पर एक book लिखी है, वो कहते कि येटी की कहानिया शायद popular हुई थी, क्योंकि माता पिता अपने बच्चों को एक सबग सिखाना चासे हैं, कि बच्चे जाज़ा दूर ना जाएं और अपने परिवार के पास ही रहे, दूसरे लोग कहते कि ऐसी चीज़े कहानिया हैं, जो हमें एक सीख देती हैं, ये सीख कि knowledge आप बस degree से gain नहीं कर सकते हैं, बलकि knowledge आप gain करते हो, अगर आप curious हो और brave हो, Daniel C. Taylor कहते हैं, कि लोग येटी में विश्वास करते हैं, त्यूकि वो एक उधारन है कि हम इंसान भी अपने nature से connected हैं, इसल कहानियां हमारे समाज में खतम नहीं होंगी, और इसके दो कारण हैं, पहला है कि आप कभी भी ये प्रूव नहीं कर सकते हैं, कि येटी एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि इंग्लिश में एक line है, absence of evidence is not evidence of absence, क्योंकि अगर एक चीज़ के बारे में आपके पास proof नहीं है, उड़ते वे हाती के बारे में भी और पांच खोपड़ी के बंदर के बारे में भी, ये पहला कारण है, और दूसरा कारण है, हम सब को mysterious कहानियां पसंद हैं, कहानियां हजारों साल से बताई जा लिए, और हजारों साल बाद भी बताई जाएगी, और हम मेंसे कौन ही होगा इसको Yeti के कहानी इतनी पसंद नी आएगी तो hopefully आपको ये विडियो अच्छा लगा अगर अच्छा लगा प्लीज सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा Yeti के मिस्टरी के बारे में तो आपको ये विडियो भी अच्छा लगा इंडियन्स की मिस्ट्री के बारे में भी कि इंडियन्स आक्चिली है कौन तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए